दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र की सबसे बड़ी पार्टी BJP और BJP की राष्ट्रीय कार्यकारिणी के कप्तान jp nadda का कार्यकाल अब अपने अंतिम दौर में है। सामने 2024 का लोकसभा चुनाव खड़ा है और नड्डा के दामन पर हिमाचल की हार का दाग। ऐसे में सवाल यह है कि BJP 2024 के रण के लिए नया सेनापति चुनेगी या फिर jp nadda के हाथों में कमान देकर संग्राम में उतरेगी। नमस्कार, मैं रागिनी सिंह और आप देख रहे हैं Aaj Ki Khabar। BJP पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष jp nadda का तीन साल का कार्यकाल इस महीने के अंत में पूरा हो जाएगा। bharatiya janata party में राष्ट्रीय अध्यक्ष का कार्यकाल दो साल का होता है। jp nadda को साल 2019 और 2022 के लिए निर्विरोध भाजपा का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया गया था। उन्होंने अपने इस तीन साल के कार्यकाल में पूर्णकालिक अध्यक्ष के तौर पर पार्टी की कमान संभाली थी। BJP राष्ट्रीय अध्यक्ष jp nadda पीएम नरेंद्र मोदी के काफी करीबी और विश्वास पात्र माने जाते हैं। आगामी चुनाव को देखते हुए ये संभावना जताई जा रही है कि नड्डा के कार्यकाल को बढ़ाया जा सकता है। राजधानी दिल्ली में BJP की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की दो दिवसीय बैठक 16 और 17 जनवरी को होगी। इस बैठक में पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष jp nadda के कार्यकाल विस्तार को मंजूरी देने की संभावना जताई जा रही है। हालांकि हिमाचल प्रदेश और यूपी उपचुनाव में भाजपा को मिली हार के बाद से कहा जा सकता है कि नड्डा को लेकर पार्टी की कोर कमेटी बड़ा निर्णय भी ले सकती है। सियासत में jp nadda की एंट्री की बात की जाए तो नड्डा के राजनीतिक सफर की शुरुआत 1975 में संपूर्ण क्रांति आंदोलन के जरिए हुई थी। इसके बाद नड्डा अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद में शामिल हो गए। साल 1977 में उन्होंने एबीपी के टिकट पर चुनाव लड़ा और पटना विश्वविद्यालय छात्र संघ के सचिव बनाए गए। इकतीस साल की उम्र में नड्डा भारतीय जनता युवा मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष बने। इस दौरान सियासी पटरियों पर रफ्तार भरते हुए नड्डा दिल्ली के काफी करीब आ गए। पीएम मोदी के साथ मिलकर देश के कई सूबों में विधानसभा चुनाव के दौरान सूबे का विधान बदलने वाले नड्डा को 2019 में पार्टी की बागडोर सौंप दी गई। नड्डा खुद हिमाचल प्रदेश से विधानसभा चुनाव लड़ चुके हैं और तीन बार जीत हासिल भी कर चुके हैं। jp nadda तीन साल के कार्यकालों के लिए हिमाचल प्रदेश में कैबिनेट मंत्री भी रहे और फिर 2024 में BJP की सत्ता आने के बाद स्वास्थ्य मंत्री भी बने थे। अब जबकि नड्डा का कार्यकाल खत्म हो रहा है, ऐसे में क्या पार्टी नड्डा पर भरोसा जताते हुए 2024 की सियासी जंग में उतारेगी या फिर नया सेनापति BJP की चतुरंगी सेना का संचालन करने वाला है? इन सवालों का जवाब जनवरी का आधा महीना बीतने के बाद मिल पाएगा। ऐसे ही राजनीतिक विश्लेषण को देखने के लिए देखते रहिए Aaj Ki Khabar।